Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, cardigan, कोटी, jacket, gents half sweater, full sweater आदि में। इसके अलावा आप इस पैटर्न को GIRLS TOP, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप आदि में भी अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फाइव के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने थ्री फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। ये एक फंदा उल्टा बुन लेना है, धागा पीछे चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। ये देखिए अब सेम प्रोसेस आगे रिपीट करेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। ये देखिए हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। लास्ट में देखिए धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा आ जाएगा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे। अब देखिए जो नेक्स्ट उल्टा फंदा दिखाई दे रहा है इसको हमने डबल रोल करके बुनना है। धागा अपनी साइड ऐसे देखिए ये चौथे नंबर का फंदा हमने डबल रोल करके बुन लेना है। ये देखिए फिर धागा पीछे, अब नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। अब देखिए जो नेक्स्ट हमारे चार फंदे उल्टे हैं इनमें से हम तीन फंदे सिंगल बुनेंगे, एक दो तीन। ये देखिए ये तीन फंदे हमने सिंगल बुने और उल्टे बुने। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है उल्टा, इसको हम डबल रोल करके बुनेंगे इस तरीके से। ये देखिए फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे। और देखिए जो चौथे नंबर का फंदा है इसको हम ऐसे डबल रोल करके बुन लेंगे, फिर एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए जो फंदा हमने डबल किया है इसको हम सिंगल करेंगे इस तरीके से। अब देखिए नेक्स्ट इस फंदे को हम बाद में बुनेंगे, नेक्स्ट हम इन तीन फंदों को सीधा बुन लेंगे। तो देखिए एक, दो, तीन। अब देखिए इस फंदे को इस तरीके से लेफ्ट नीडल में उठाएंगे आगे की साइड से, फिर इस फंदे को सीधा बुन देंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। एक फंदा उल्टा आ जाएगा। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा हमने डबल रोल करके बुना है इसको हम सिंगल करेंगे और इसको हम लास्ट में बुनेंगे। पहले हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, धागा पीछे कर लेंगे और देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे। अब देखिए इस फंदे को उठा लेंगे इस तरीके से और इसको सीधा बुनेंगे। जो हमारा पहले नंबर का फंदा है डबल रोल वाला उसको हमने चौथे नंबर पे बुनना है इस तरीके से। देखिए धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। अब देखिए इन चार फंदों में से देखिए जो फर्स्ट नंबर का फंदा है इसको हम ऐसे सिंगल करेंगे, इसको हमने बाद में बुनना है, पहले हम इन तीन फंदों को बुनेंगे। तो देखिए एक, दो, तीन। अब देखिए अब पहले नंबर वाले फंदे को बुनेंगे, लास्ट में एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड। अब देखिए नेक्स्ट देखिए ये चार फंदे उल्टे दिखाई दे रहे हैं, इनमें से हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन। एक फंदा हम डबल रोल करके बुनेंगे इस तरीके से। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। चौथे नंबर का फंदा डबल रोल करके, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। अब चौथे नंबर का फंदा डबल रोल करके बुनेंगे और उल्टा बुनेंगे इस तरीके से। अब लास्ट में देखिए एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए चार फंदों में से देखिए जो पहले नंबर का फंदा है इसको हम सिंगल करेंगे डबल से, इसको बाद में बुनेंगे, पहले पीछे के तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन। अब देखिए, अब पहले नंबर का फंदा लेफ्ट नीडल में उठाएंगे और इस फंदे को भी सीधा बुन देंगे। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। एक फंदा उल्टा, नेक्स्ट फंदे को हम ऐसे सिंगल कर लेंगे, इसको हम बाद में बुनेंगे, पहले पीछे के तीन फंदे बुनेंगे सीधे, एक, दो, तीन। अब इस फंदे को लेफ्ट नीडल में उठाएंगे आगे की साइड से और इसको सीधा बुन लेंगे। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे कर लेंगे। अब इस फंदे को ऐसे डबल डबल से सिंगल करेंगे। नेक्स्ट हम तीन फंदे एक एक करके सीधा बुनेंगे। फिर इस फंदे को ऐसे उठाएंगे लेफ्ट नीडल में, फिर इस फंदे को भी सीधा बुन लेंगे। लास्ट के फंदे एक उल्टा और एक सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, देखिए चार फंदे उल्टे आएंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। ये रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए सेवन्थ रो, सेवन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए जो नेक्स्ट चार फंदे हैं, अब देखिए यहाँ पे ये दो फंदे एक साथ बुनेंगे, ये दो का एक करेंगे, फिर यहाँ पे एक जाली डालेंगे, फिर सीधी साइड से देखिए दो फंदों में एक साथ सिलाई डालेंगे और दो का एक कर लेंगे। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब नेक्स्ट देखिए ये दो फंदे एक साथ बुनेंगे तो ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, फिर सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक करेंगे। फिर धागा अपने साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। फिर नेक्स्ट देखिए ये पैटर्न वाले चार फंदे आ जाते हैं, इनमें से दो फंदे एक साथ बुनेंगे तो देखिए बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे, ये दो का एक, फिर एक जाली, फिर सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए एट्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए जो जाली वाला फंदा है इससे हम दो फंदे बनाएंगे। तो देखिए एक फंदा ऐसे सीधा, धागा अपनी साइड, अब एक फंदा इस तरीके से उल्टा आएगा, ये देखिए। फिर नेक्स्ट फंदा भी उल्टा, ये देखिए। तो देखिए फ्रंट साइड से जो दो फंदे हमारे घटे थे, ये जाली से यहाँ पे दो फंदे प्लस हो गए। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए जो जाली वाला फंदा आ जाता है इससे हमें दो फंदे बनाने हैं। तो देखिए एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, फिर एक फंदा उल्टा। ये देखिए जाली से हमारे ये दो फंदे बन गए। फिर नेक्स्ट फंदा भी उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा ये सीधा बनाया, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर नेक्स्ट फंदा भी उल्टा आ जाएगा, एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर चार फंदे सीधे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर चार फंदे सीधे। सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी नाइन्थ रो कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए रॉन्ग साइड से टेंथ रो, टेंथ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेना है, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। अब देखिए नेक्स्ट हमारे चार फंदे आ जाते हैं, इनमें से देखिए जो पहले नंबर का फंदा है इसको डबल रोल करके बुनेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। अब देखिए नेक्स्ट चार फंदे उल्टे आ जाते हैं, इनमें से पहले नंबर का फंदा डबल रोल करके बुनना है और तीन फंदे उल्टे बुन लेने एक एक करके, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा डबल रोल करके आएगा और नेक्स्ट तीन फंदे एक एक करके हम उल्टा बुन लेंगे, फिर एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए इलेवेंथ रो, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट हमारे ये चार फंदे हैं पैटर्न वाले, तो इसमें से देखिए आगे के तीन फंदे छोड़ के जो चौथे नंबर का फंदा है इसको आगे लाएंगे। तो देखिए ऐसे आगे के तीन फंदे इस तरीके से स्लिप करेंगे और देखिए लास्ट वाले फंदे को भी स्लिप कर देंगे। फिर बैक साइड की तरफ से ये आगे के तीन फंदे लेफ्ट नीडल में उठाएंगे और देखिए जो सबसे पीछे वाला चौथे नंबर का फंदा है, ये चौथे नंबर का फंदा हमने आगे लाना है और फिर इनको एक एक करके सीधा बुन लेंगे। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमारे चार फंदों में पैटर्न आ जाएगा, तो चौथे नंबर का फंदा हम ऐसे ये राइट नीडल में उठाएंगे, आगे के तीन फंदे स्लिप करेंगे और बैक साइड की तरफ से इनको लेफ्ट नीडल में ऐसे उठा लेंगे। फिर देखिए पीछे वाला फंदा आगे लाएंगे, इसको हम इस तरीके से सीधा बुनेंगे, फिर तीन फंदे एक एक करके सीधा बुन लेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब नेक्स्ट देखिए चार फंदों में पैटर्न आएगा, तो देखिए जो चौथे नंबर का फंदा है उसको हम राइट नीडल में उठाएंगे आगे की साइड से, आगे के फंदे स्लिप करेंगे और इनको बैक साइड की तरफ से देखिए लेफ्ट नीडल में उठा लेंगे इस तरीके से। अब इनको एक एक करके सीधा बुन लेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से ट्वेल्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा डबल रोल करके आएगा, फिर नेक्स्ट तीन फंदे एक एक करके उल्टे बुनेंगे। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा हम डबल रोल करके बुनेंगे, तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे। फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा हम डबल रोल करके बुनेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो ये हमारी ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टीन रो, पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब चौथे नंबर का फंदा राइट नीडल में उठाएंगे, आगे के तीन फंदे स्लिप करेंगे, इनको बैक साइड से लेफ्ट नीडल में उठा लेंगे इस तरीके से। अब चौथे नंबर का फंदा आगे लाएंगे, इसको हम सीधा बुनेंगे। फिर तीन फंदे एक एक करके सीधे बुन लेने हैं।
ये देखिए, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे। नेक्स्ट देखिए हमारा पैटर्न आएगा तो चौथे नंबर का फंदा राइट नीडल में उठाएंगे, आगे के तीन फंदे स्लिप करेंगे, इनको बैक साइड से लेफ्ट नीडल में उठा लेंगे। फिर इन फंदों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, नेक्स्ट पैटर्न आ जाएगा। ये देखिए इन फंदों को एक एक करके हमने सीधा बुन लेना है, एक फंदा उल्टा लास्ट में और एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्टीन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्टीन रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेना है, एक फंदा सीधा। फिर देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, फिर चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे। फिर लास्ट का देखिए एक फंदा सीधा आ जाएगा और एक फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्टीन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्टीन रो, फिफ्टीन रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे रख लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट इन चार फंदों में पैटर्न आएगा तो रॉन्ग साइड की तरफ से हमने ऐसे सिलाई डालनी है, इस तरीके से दो का एक कर लेंगे। फिर यहाँ पे एक जाली डालेंगे, फिर नेक्स्ट हम दो का एक करेंगे तो सीधी साइड से हम सिलाई डालेंगे और दो का एक कर लेंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, नेक्स्ट हमारा पैटर्न आएगा, फिर ये दो का एक कर लेना है, फिर एक जाली डालेंगे, फिर सीधी साइड से हमने सिलाई डालनी है, दो का एक कर लेना है, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर दो का एक करेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, फिर सीधी साइड से सिलाई डालेंगे इस तरीके से और दो का एक कर लेंगे, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की फिफ्टीन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सिक्सटीन रो। अब सिक्सटीन रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए जाली वाला फंदा, इसमें से देखिए एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा आ जाएगा, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। अब नेक्स्ट देखिए जो जाली से बना हुआ फंदा है इससे हमें दो फंदे बनाने हैं, तो धागा पीछे करेंगे। ये देखिए एक फंदा सीधा आ गया और एक फंदा उल्टा, लास्ट का फंदा ये देखिए ये वाला भी उल्टा आ जाएगा। फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, ये देखिए एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्सटीन रो कंप्लीट हो गई। देखिए फ्रंट साइड से सेवनटीन रो। अब सेवनटीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवनटीन रो को हमने फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। इन्हीं सोलह सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.